हाइ गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तो पठान गया था अब वो जवान होके आया है जी आ दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जवान मुवी के डे वन के बॉक्स ओफिस प्रेडिक्षन के बारे में तो दोस्तो आपने पिछले कई सारे वीडियो में बौट ज्यादा प्यार दिया है और दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो में भी आप बहुत ज़्यादा प्यार दोगे This video. को लाइक करना मत बुलना अगर आप भी मेरी तरह सारू खान कींग खान के टूब हैं तो और दोस्तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब कर देना तो चलिए दोस्तो बिना देर करते वीडियो स्टार्ट करते दोस्तो पठान फिल्म ने बॉक्स ओपिस पर छपप किंखा नहीं हरा सकता है जिया दोस्तो पठान का रेकोर्ड जवान ही तोड़ेगा और कोई फिल्म नहीं तोड़ पाई गदर टू फिल्म भी पठान का रेकोर्ड नहीं तोड़ पाई थी लेकिन दोस्तो जिस तरह से जवान फिल्म का क्रेज है उस हिसाब से लगता है कि य लगबग पांच लाग केस से भी ज़्यादा हो चुका है यानि कि 500 केस से भी ज़्यादा बुकमाई सो पे इंटरस्ट बढ़ गया है एक नया बेंचमार्स तो हासिल कर दिया है और दोस्तों अब हम बात करते हैं स्टारकस के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर हमें 30 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूस हासिल कर दिया थे दोस्तों ट्रेलर ने और दोस्तों लाइक के मामले में भी इस ट्रेलर ने कई सारे रेकॉर्ड दोड़ दिया है अब दोस्तों एडवांस बुकिंग के बारे में बात करें तो इस फिल्म की एडवांस बुकिंग स्टा पाएगा ऐसा पहले लगता था कि जवान फिल्म पठान का रेकोर्ड नहीं तोड़ पाएगी लेकिन दोस्तो अब ऐसा लगता है कि ये फिल्म का रेकोर्ड कोई नहीं तोड़ पालेगी पठान फिल्म में अपने पहले दिन 57 करोड का कलेक्शन किया था इंडिया से अब दोस सेम भी 65 करोड तक नहीं पहुच पाता और दोस्तों ऐसा कारणामा कींग खानी कर सकता है और दोस्तों सारुखन टूपोइंट और वापस आ गया है अब तो यह सवरुवाद है आगे तो कई रेकोर्ड तूटने वाले हैं साथ ही दोस्तों डंकी मुवी का भी मैंने ट्रेल की अपडेट दी है वो नहीं देखी तो चैनल में जाके देख लेना और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो चैनल को पड़ा पड़ से सस्क्राइब कर देना